Hey everyone, I hope you guys are doing absolutely great. So guys, जितना प्यार आप हमें यहाँ पे दे रहे हो, थोड़ा प्यार born creator gaming पे भी दे दो ना यार। बहुत सारी गेम्स आने वाली हैं, रोज की दो वीडियोस वहां पे भी मैं आप लोगों को देने वाला हूँ। सो जल्दी से जो चैनल है उसको जाकर SUBSCRIBE करो, लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन पे। सो गाइस, आज की जो हमारी video होने वाली है वो होने वाली है Kawasaki Ninja 650 2020 एडिशन के बारे में, जो कि इनका नया एक्चुअल में फेसलिफ्ट आ रहा है। बिल्कुल ही बाइक जो है वो चेंज कर दी है। आपने kawasaki Ninja ZX-6R देखी होगी या Ninja 400 देखी होगी, तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम उसी लुक की अब जो है मोटरसाइकिल कर दी है Z ये आपकी kawasaki ninja 650। सो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि इस मोटरसाइकिल को लेने का प्लान बना रहे हैं। सो, क्या है वो डिटेल और हम किस बारे में बात करें, video स्टार्ट करते हैं। सो गाइज फाइनली Ninja 650 जो है उसकी bookings जो हैं कंपनी वालों ने ऑफिशियली लेनी शुरू कर दी हैं। अगर मैं यहाँ पे कलर्स की बात करूं तो एक तो लाइम ग्रीन एबनी कलर आ रहा है और एक pearl white star dust white colour आ रहा है। अगर हम यहाँ पे इसके फीचर्स की बात करें तो आपको कुछ फीचर्स एक एडिशनल मिल जाते हैं, like the TFT colour instrumental console आपको इसके अंदर मिल जाता है, जो कि फर्स्ट इन क्लास है 650 सीसी सेगमेंट की मोटरसाइकिल के अंदर। सो पहली बारी किसी 650 सीसी मोटरसाइकिल सेगमेंट के अंदर ऐसा सा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको दिया जा रहा है, जो कि आपको एक कॉकपिट की फील देता है with high tech high grade appearance, और काफी सारे नए फीचर्स भी आपको उस मीटर के अंदर देखने को मिल जाएंगे। So next thing that you get is the smartphone connectivity. So उसी मीटर के अंदर अब आपको स्मार्टफोन कनेक्टिविटी भी मिल जाती है। सो आप अपना फोन कनेक्ट कर सकते हैं, नेविगेशन कर सकते हैं, कॉल नंबर डिस्प्ले वगैरह सब कुछ आपको अब उसी जो डिस्प्ले है उसके अंदर आपको दिख जाएगा। बेटर मोटरसाइकिलिंग एक्सपीरियंस आपको लोगों को मिलने वाला है। और इसमें आपको जो नए मिल रहे हैं, जो कि सबसे ज्यादा मेन है, that is the new LED headlamps. तो जैसे मैंने बोला आपकी Kawasaki ZX-6R है, Ninja 400 है, सेम उसी शेप के अंदर जो आपकी नई वाली है Z आपकी kawasaki ninja 650 है, उसको अब चेंज कर दिया गया है। So the bike is more sportier now, पहले से ज्यादा बल्कि है, आगे से देखोगे तो ज्यादा बल्कि कर दिया क्योंकि जो लाइट्स वगैरह है वो काफी ज्यादा अमेजिंग है इसकी। नेक्स्ट थिंग हमें जो इसके अंदर मिल रही है that is the improve windshield. So जो फ्रंट पे विंडशील्ड होती है वो भी अब पहले के मुकाबले इंप्रूव कर दी गई है, पहले के मुकाबले बेटर कर दी गई है, ताकि जब आप हाई स्पीड पे चल रहे हो तो आपको विंड प्रोटेक्शन जो है वो ज्यादा अच्छी तरीके से मिल सके। नेक्स्ट जो थिंग आ रही है that is the new set of tyres. अब आपको इसके अंदर Dunlop Sports Max Road Sport 2 tyres जो है वो मिल रहे हैं इसके अंदर। So that gives you better performance, better comfort और बेटर ग्रिप। तो यार अगर एक राइडर चलाएगा तो ऑब्वियस ही बात है फिर उसका चलाते हुए कॉन्फिडेंस भी ज्यादा इंप्रूव होगा।
बी एस सिक्स तो है ही है सो बी एस सिक्स अब आपको मिलेगा so clear emissions less pollution better smoothness engine ज़्यादा स्मूथ होगा, हर चीज़ ज़्यादा स्मूथ होगी तो यार और क्या चाहिए। सो गाइस अगर मैं यहाँ पे बात करूँ इसके स्पेसिफिकेशंस की तो आपको इसके अंदर liquid cool parallel twelve engine मिलता है 649 सीसी का। आ, अगर हम इसमें बात करें पावर की तो ऑलमोस्ट 68 bhp आपको पावर मिलती है, जो कि पावर प्रोड्यूस हो जाती है आपकी 8000 आरपीएम के ऊपर और जो इसमें टॉर्क मिलता है आपको वो मिलता है 64 एनएम का, जो कि आपको मिल जाता है 6700 आरपीएम के ऊपर। गाइस काफी सारा लोगों के ना दिमाग में क्वेश्चन रहता है कि यार अगर आप एक निंजा 650 खरीदते हैं तो इसके अंदर पेट्रोल कौन सा डलता है, क्योंकि जितनी भी हायाबुसास वगैरह उसमें मिनिमम 95 लिखा हुआ है। सो 95 इंडिया में मिलता नहीं, इंडिया में मिलता है 91, 93 या 97। सो मोस्टली लोग फिर 97 डलाते हैं। सो, इसके अंदर द बेस्ट पार्ट है कि इसके अंदर आपको 91 ऑक्टेन जो है वो वो डाल के भी काम बन जाएगा। सो, इससे बढ़िया बात नहीं हो सकती। अब बात आएगी प्राइजेस की कि भाई इसके प्राइजेस क्या आ रहे हैं। सो गाइस प्राइजेस अभी तक रिवील नहीं हुए हैं, बट पहले के मुकाबले ऑलमोस्ट 20 से तीस हजार रुपए प्राइजेस एक्सपेंसिव होंगे, एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं। बट अगर सपोज कंपनी उसी सेम प्राइस के ऊपर इतनी एडवांस मोटरसाइकिल निकाल देती है तो यार फिर तो मार्केट की लगने वाली है, बहुत सारे लोग जो है ऐसी मोटरसाइकिल के ऊपर टूटने वाले हैं। तो यार what do you guys think, कैसी लग रही है? नीचे कमेंट सेक्शन को कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताएं। बाकी वीडियो पसंद आई तो वीडियो का लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो बेल आइकन है उसको दबाना मत भूलें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है वो मिलती रहे सबसे पहले। सो गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही। I hope you are get watching this video. Take care, God bless, bye bye.
SUBSCRIBE to the channel for good content and press the bell icon so you never miss a video from Born Creator.